ऐतिहासिक स्थल अतरंजीखेड़ा उत्तर प्रदेश में एटा जिले से 10 मील की दूरी पर काली नदी के तट पर यह स्थान स्थित है। अनुश्रुति के अनुसार इस स्थान की नींव राजा बेन ने डाली थी। यहाँ स्थित टीले की खोज अठारह में कनिंघम ने की थी। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के तत्वावधान में सर्वप्रथम उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में यहाँ पर उत्खनन कार्य प्रारंभ किया गया। इसके परिणाम स्वरूप यहाँ से ईसा पूर्व 2130 से लेकर 600 तक चार प्रमुख सांस्कृतिक स्तरों के प्रमाण प्राप्त होते हैं। गैरिक पात्र परंपरा, काली लाल पात्र परंपरा, चित्रित धूसर पात्र परंपरा तथा उत्तर की काली चमकीली पात्र परंपरा। प्रमुख तथ्य, टीले की खुदाई से पुरातात्विक महत्व की कई वस्तुएं प्राप्त की गई हैं। प्रथम सांस्कृतिक स्तर के गेरुए रंग के मृदभांड मिलते हैं। कुछ पात्रों के ऊपर खोदकर चित्रकारियां की गई हैं। इनमें घड़े, कटोरे, तसले, नांद, मटके, छोटी तश्तरियां, कलश, प्याले आदि हैं। कुछ पात्र मोटी तथा कुछ पतली गढ़न के हैं। इस काल के निवासी कृषि करते थे तथा जौ, धान तथा दालों की पैदावार होती थी। इस संस्कृति का समय 2000 से 1500 ईसा पूर्व के मध्य निर्धारित किया गया है। अतरंजीखेड़ा की द्वितीय संस्कृति के लोग काले तथा लाल रंग के बर्तन बनाते थे। इन बर्तनों पर किसी प्रकार की चित्रकारी नहीं है। इन मृद भांडों के साथ दो इस सांस्कृतिक स्तर से मानव आवास के भी प्रमाण मिलते हैं। चूल्हे के अवशेष तथा बड़ी संख्या में कोर और फ्लेक उपकरण मिलते हैं। इस संस्कृति का समय 1450 से 1200 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। तृतीय संस्कृति के निवासी भूरे रंग के चित्रित मृदभांड बनाते थे। इसी आधार पर इसे चित्रित धूसर परंपरा कहा जाता है। इन्हें खूब गूंथी हुई मिट्टी से चाक पर बनाया जाता था। कुछ बर्तन हस्तनिर्मित भी हैं। इनमें थालियां, कटोरे आदि हैं। इन पर विविध चित्रकारियां मिलती हैं। इस स्तर से लोहे के अनेक उपकरण जैसे भाला, बाण, चिमटा, संडासी, कुल्हाड़ी, छेनी, चाकू, बर्मा आदि भी मिलते हैं। धातु गलाने के काम आने वाली भट्टियां भी मिलती हैं, जिसमें सूचित होता है कि यहाँ के निवासी लौह धातु को गलाकर उपकरण तैयार करते थे। धान तथा जौ के दाने मिलते हैं, जो कृषि कर्म के प्रचलन को प्रमाणित करते हैं। विद्वानों ने इनका समय ईसा पूर्व प्रथम सहस्त्राब्दी निर्धारित किया है। इससे सिद्ध होता है कि उत्तरी भारत में 1000 ईसा पूर्व के लगभग लौह उपकरणों का प्रयोग होने लगा था। इस संस्कृति के लोग कृषि कर्म तथा पशुपालन से परिचित थे।
गेहूँ, जौ, चावल आदि की पैदावार होती थी। गाय, बैल, भेड़, बकरी उनके पालतू पशु थे। खुदाई में चूल्हे के भी अवशेष मिलते हैं। अतरंजीखेड़ा की तृतीय संस्कृति का समय 1000 से 600 ईसा पूर्व के मध्य निर्धारित किया गया है। अतरंजीखेड़ा की चतुर्थ संस्कृति को उत्तरी काली चमकीली पात्र परंपरा कहा जाता है। इन बर्तनों पर एक विशेष प्रकार की ओपदार पॉलिश की गई है। इन्हें चाक पर तैयार किया गया है। थाली, कटोरे, छोटे कलश आदि प्रमुख बर्तन हैं। मानव आवास के भी साक्ष्य मिलते हैं। मकान अधिकतर मिट्टी, गोबर, घास फूस, लकड़ी आदि की सहायता से ही बनते थे, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि ईंटों का भी प्रयोग किया जाने लगा था। इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि इस काल के लोगों का जीवन खानाबदोश अथवा घुमक्कड़ न होकर सुव्यवस्थित था। इसके अतिरिक्त मनुष्यों, पशुओं आदि की मृण मूर्तियां, मिट्टी तथा माणिक्य के मनके, हड्डी, हाथी दांत, लोहे तथा तांबे की विविध वस्तुएँ भी इस स्तर से प्राप्त की गई हैं। इस संस्कृति का समय ईसा पूर्व छठी शताब्दी से प्रथम शताब्दी के बीच निर्धारित किया जाता है। अतरंजीखेड़ा से एक मंदिर का भी अवशेष मिलता है, जिसमें पाँच शिवलिंग हैं। इनामगांव। इनामगांव पुणे से उनब्बे किलोमीटर पूरब में स्थित है। ये भीमा नदी की सहायक नदी घोड़ के निकट है। इनामगांव में लोग लगभग 3600 से 2700 वर्ष पहले रहते थे। एक ताम्रपाषाण कालीन स्थल है। प्रमुख तथ्य, इनामगांव की बस्ती किलाबंद एवं खाइयों से घिरी हुई थी। यहाँ चूल्हों सहित बड़े बड़े कच्ची मिट्टी के मकान तथा गोलाकार गड्ढों वाले मकान मिले हैं। अनाज के रूप में राजस्व लेने के लिए कोठार की व्यवस्था थी। इनामगांव के लोगों का मुख्य पेशा कृषि था। जानवरों को मांस और दूध के लिए पाला जाता था। मांस के लिए जंगली जानवरों का शिकार भी किया जाता था। इनामगांव के पुरा स्थल से गेहूँ, जौ, दलहन, बाजरा और तिल के अवशेष मिले हैं। यहाँ से कई जानवरों के अवशेष भी मिले हैं, जैसे कि गाय, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुअर, सांभर, चित्तीदार हिरण, काला हिरण, बारहसिंगा, खरगोश, नेवला आदि। यहाँ से चिड़िया, मगरमच्छ, कछुआ, केकड़ा और मछली के अवशेष भी मिले हैं। कुछ जानवरों की हड्डियों पर काटने के निशान भी हैं। इससे पता चलता है कि इन जानवरों का इस्तेमाल भोजन के रूप में होता था। इतिहासकारों को कई फलों के अवशेष भी मिले हैं, जैसे कि बेर, आंवला, जामुन, खजूर और कई तरह की रसभरी। इनाम गाँव के कब्रगाह में वयस्कों को ही दफन किया जाता था। मृत शरीर को सीधा लिटा दिया जाता था और उसका सिर उत्तर की ओर रखा जाता था।
कुछ लोगों को घरों में ही दफनाया जाता था। मृत के साथ बर्तनों को भी दफनाया जाता था। इन बर्तनों में शायद खाने पीने की चीज़ें रखी जाती थीं। ऐसे ही एक पुरा स्थल से एक चार पाए वाला जार मिला है। उस जार के भीतर एक कंकाल था। इस जार को एक पाँच कमरे वाले मकान के आँगन में रखा गया था। ये उस पुरास्थल के कुछ सबसे बड़े मकानों में से एक था। उस घर में एक बड़ा भंडार भी मिला है। मृतक के पैर मोड़कर लिटाया गया था। इतिहासकारों का अनुमान है कि वो अवश्य ही कोई महत्वपूर्ण और धनी व्यक्ति रहा होगा। हो सकता है कि वो एक समृद्ध किसान हो या गाँव का मुखिया हो। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। उदयगिरि। वैसनगर के निकट उदयगिरि विदिशा नगरी का ही उपनगर था। पहाड़ी के पूरब की तरफ़ पत्थरों को काटकर गुफाएँ बनाई गई हैं। गुप्त काल की ये गुफाएँ धार्मिक मूर्तियों की बारीक और भव्य नक्काशी करने वाले कारीगरों के कौशल का प्रमाण हैं। इन गुफाओं में प्रस्तर मूर्तियों के प्रमाण मिलते हैं, जो भारतीय मूर्तिकला के इतिहास में मील का पत्थर माना जाता है। प्रमुख तथ्य, उदयगिरि को पहले नीचयगिरि के नाम से जाना जाता था। कालिदास ने भी इसे इसी नाम से संबोधित किया है। दसवीं शताब्दी में जब विदिशा धार के परमारों के हाथ में आ गया तो राजा भोज के पौत्र उदयादित्य ने अपने नाम से इस स्थान का नाम उदयगिरि रख दिया। उदयगिरि में कुल 20 गुफाएँ हैं। चौथी और पांचवीं शताब्दी में इन गुफाओं को बलुआ पत्थर की पहाड़ियों से तराशा गया था। ब्राह्मी लिपि में लिखे गए शिलालेख इन गुफाओं में पाए जाते हैं, जो इन गुफाओं का कालक्रम को पता लगाने में उपयोगी साबित हुए हैं। गुफा पाँच में भगवान विष्णु के वाराह अवतार की मूर्ति है, जो गुप्तकाल का एक सर्वाधिक उपयुक्त उदाहरण माना जाता है। गुफाओं की प्रस्तर की कटाई कर छोटे छोटे कमरों के रूप में बनाया गया है। साथ ही साथ मूर्तियाँ भी उत्कीर्ण कर दी गई हैं। पहाड़ियों से अंदर 20 गुफाएँ हैं, जो हिंदू और जैन मूर्तिकारी के लिए प्रख्यात हैं। मूर्तियाँ विभिन्न पौराणिक कथाओं से संबद्ध हैं और अधिकांश गुप्तकालीन हैं। वर्तमान में इन गुफाओं में से अधिकांश मूर्तिविहीन गुफाएँ रह गई हैं। ऐसा यहाँ पाए जाने वाले स्थानीय पत्थर के कारण हुआ है। पत्थर के नरम होने के कारण खुदाई का काम आसान था, लेकिन साथ ही साथ ये मौसमी प्रभावों को झेलने के लिए उपयुक्त नहीं है। एक अन्य गुफा में गुप्त संवत 425 से 426 ईस्वी में उत्कीर्ण कुमारगुप्त प्रथम के शासनकाल का एक अभिलेख है। इसमें शंकर नामक किसी व्यक्ति द्वारा गुफा के प्रवेश द्वार पर जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ की मूर्ति के प्रतिष्ठापित किए जाने का उल्लेख है।
गुलबर्गा। गुलबर्गा दक्षिण भारतीय राज्य कर्नाटक का एक लोकप्रिय ऐतिहासिक शहर है, जिसे कभी कलबुर्गी के नाम से संबोधित किया जाता था। बाद में इस शहर का प्राचीन नाम हटाकर गुलबर्गा कर दिया गया। कलबुर्गी का शाब्दिक अर्थ होता है पत्थरों का शहर। राष्ट्रकूटों और चालुक्य के बीच संघर्ष के दौरान यह शहर प्रकाश में आया। यहाँ इन राजवंशों ने छठी से बारहवीं शताब्दी के मध्य शासन किया। गुलबर्गा शहर चौदहवीं शताब्दी में बहमनी सुल्तानों द्वारा स्थापित किया गया था और बाद में 18वीं से 20वीं शताब्दी तक हैदराबाद के निजामों के अंतर्गत रहा। प्रमुख तथ्य, दक्षिण के बहमनी वंश के संस्थापक सुल्तान अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने गुलबर्ग को तेरह ईस्वी में अपनी राजधानी बनाया। उसने इसका नाम एहसानाबाद रखा। 1425 ईस्वी तक ये इस राज्य की राजधानी रहा, जबकि नौवें सुल्तान 1422 से 36 ने इसे त्याग कर बीदर को राजधानी बनाया। वारंगल के काकतीयों के राज्य क्षेत्र में शामिल इस नगर को आरंभिक चौदहवीं शताब्दी में पहले सेनापति उलूग खां और बाद में सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा दिल्ली की सल्तनत में शामिल कर लिया गया। सुल्तान की मृत्यु के बाद ये बहमनी राज्य तेरह से लगभग 1424 तक ये इस साम्राज्य की राजधानी था, के अधीन हो गया और इस सत्ता के पतन के बाद बीजापुर के तहत आ गया। सत्रहवीं शताब्दी में मुगल बादशाह औरंगज़ेब द्वारा दक्कन विजय के बाद इसे फिर से दिल्ली सल्तनत में शामिल कर लिया गया। लेकिन 18वीं शताब्दी के आरंभ में हैदराबाद राज्य की स्थापना से ये दिल्ली से अलग हो गया। अपने ऐतिहासिक परिदृश्य के साथ ये शहर वर्तमान में अपने विभिन्न मंदिरों और खूबसूरत पर्यटन स्थलों के लिए जाना जाता है।